नमस्कार मैं आज बात करूँ है कुछ लोग कल मुझसे पूछ रहे थे कि लोकल ट्रेन कभ इस्टार्ट होगी मैंने का भईया मैं कैसे बताओ यह तो सरकार बता सकती आपकी आप केंदर सरकार से पूछें राज्य सरकार से पूछें मैं भी सच में मेरे दिमाग में भी यही प्रस्नद्धा कि अगर लोकल ट्रेन चालू किया है आप लोगों ने और उसमें सरकारी करमशारी ही प्रवाज कर रहे हैं तो जो प्राइबेट सेक्टरों में काम कर रहे हैं वो किस प्रकार से अपने काम धंदे प्रारंब करेंगे जो विरार रहता है जो सफा ले रहता है वो किस प्रकार से अगर hinge certci gate जाना है उसका उसे काम करने तो किस प्रकार से जायेगा है आपने इस पूरे चार महिने के लॉपडाउन में इन सरकारी मुलाजिम जितने भी थे हैं उनकी तन्खवा हर महिने दिये है आपने कभी सोचा है ये प्राइबेट सेक्टर वाले चार महिने से घर पे बैठे हैं इन्हें तनक्वा भी नहीं मिल रही हैं और आप लोग ने एक शर्कुलर निकाला या कहा कि नहीं हर प्राइबेट सेक्टर को जो लोग हैं कमपनी वाले उनके अपने वरकरों को सैल्डी दे सकें नहीं किया और आज फिर वही हाल आपने लोगडाउन में लोकल तो प्रारंब किये हैं लेकिन उसमें सरकारी मुलाजिम ही जा सकते हैं और लोग अगर काम धंदा चालू भी करना चाहें तो नहीं कर पा रहे हैं घरों में बैटे हैं बेरोजगारी बढ़ी हैं बेर कि भी जो दूसरे अन्यम मरीज हैं उनको एडमिशन लेने के लिए तैयार नहीं था कई मरीज तो ऐसे तो आपने देखा होगा नियूस्पेपर के माध्धम से मीडिया सोचल मीडिया के माध्धम से जो इलाज की अभाव में दम तोड़ चुके हैं कितनी सर्मना बात है और दरा दिया है लोगों को मैं सरकार से पूछना जाता हूँ मैं रास सरकार से मैं केंदर सरकार से पूछना जाता हूँ जो हमारे रिकसा ड्राइबर चार महीने से घर पे बैठे थे जो हमारे रेलवे इस्टेशनों पे खुली थे वो चार महीने से बैठे थे जो हमारे क्या मदद किया है आपने कोई आएगा मन की बाद करेगा कोई आएगा कि मैं ये कर दिया हूं मैंने ऐसा कर दिया है और क्या कर दिया मेरा भीया मिडिल क्लास के लोग मर रहें भूखे आप क्यों नहीं सफर कर जीद, जीस प्रकार से आप सरकारी, कर्मचारियों को लोकल टैनों में भेज रहें, उसी प्रकार से प्राइवेट सेक्टर में जिनकी कंपनियां चालू हैं, उन्हें भी वह से ही बेवस्ता करके भेजें, ये मेरा निवेदन है आपसे, इस पे ध्या को पे आएगी तन्यवाद